अगर आप हमारे चैनल पर नहीं होंगे तो आप हमारे चैनल स्टड़ी शाप 360 को जरू सब्सक्राइब कर दिजे और बेल आइकॉन के ओपर भी प्रेस कर दिजे आपको लगातार अपडेट्स मिलते रहेंगे तो IBPS RRB का जो कलर का एकजाम होगा था प्रिलियम्स का मतलब 18 अगर्ष्ट को और 17 को भी होगा था मतलब दो दिन सेटर्डे और संडे एकजाम चला था उसके बाद में कुछ बच्चे जापर बाढ़ आ गई थी उनका बाद में कंड़क करवाए गया है 29 तारिक को सप्टेबल में उनका जो स्कोर का डे वो रिलिस कर दिया गया है तो जो स्कोर का डे वो तो आप चेक करी सकते हैं आइवी पेस की जो वेब साइट है उसमें जाए उसमें आर आरबी के सेक्षेन में जाए और दिया गया है कि किस तरीके से मतलब आपको मार्स कम पड़ गए है या पिर कितना स्कोर आया है वो आप देख सकते जिनका क्वालिपाई हो गया है मैंस उनके लिए शिप्टी मतलब आररबी क्लर की प्रिल्यम्स के एक्जाम की उसमें जो रॉंग पड़ल आई थी तो उसकी वह जैसे कुछ एक्ष्ट्रा मार्क्स मिलते है या नहीं तो नॉर्मलाइजेशन हुआ है नॉर्मलाइजेशन जोए वो जरूर हुआ है पर जिन बच्चों ने ब तोड़े बढ़ने के बावजुद भी प्रिल्यम नहीं निकला है उसके लावा है एक और इंपॉर्टन बात यह है कि जो मेंस इक्जाम में आई बीपेस आरारबी का ओफिस ऑफिसर स्केल और कलर का भी उसके लिए एक मॉक टेस्ट दी हुई है आई बीपेस की हुआ है ओके तो जो कि अगर हम कॉट अप की बात अगर करें तो पिछले साल जो कॉट अप थे उसके आसपास ही कॉट अप गए है आम तोल पर ज्यादा तर स्टेट्स में थोड़ा बहुत ही दर उदर जरूर हुआ है पर जो कॉट अप है टोटल उसमें मतलब प्रिलेम की अगर बात करें तो ज्यादा डिफ्रेंस नहीं है पिछले साल की अगर बात करें तो मुझे जिनने स्टेट्स के अभी तक पता चले आसपास ही दिखाय दे रहे हैं पिछले साल जो थे उसके इसके बाद मतलब एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें की बागी के सभी चल कीजिए और हमारे चैनल स्टेट्स आप सिक्स्टी को अगर बितक आपने सब्सक्राइब नहीं कहें तो जलो सब्सक्राइब कर दिजिए